14.4.2 असम में आंदोलन। असम में 1970 के दशक में स्वायत्तता की मांग उठ रही थी। असम के लोगों में यह भावना बन रही थी कि उनके राज्य के संसाधनों का दोहन दूसरे प्रदेश के लोग कर रहे हैं और वे अपने ही राज्य में दोयम दर्जे के नागरिक बनकर रह गए हैं। असम के चाय बागानों पर नियंत्रण कलकत्ता यानी कोलकाता की कंपनी का था। असम से खनिज तेल निकालकर दूसरे राज्यों के शोधक कारखानों में उपयोग किया जाता था, मगर उससे असम के लोगों को कोई रोज़गार नहीं मिलता था। असम में असमिया के अलावा बांग्ला भी एक प्रमुख भाषा थी। अंग्रेज़ी शासन के समय से ही बांग्ला भाषी लोग सरकारी पदों पर अधिक संख्या में कार्य कर रहे थे। असमिया भाषी लोग यह महसूस करते थे कि बांग्ला भाषी सरकारी कर्मचारी उनके साथ दूसरे दर्जे का व्यवहार करते हैं। बांग्लादेश से आजीविका की तलाश में आने वाले प्रवासियों ने मामले को और गंभीर बना दिया। 1975 से लोगों की यह भावना सामाजिक आंदोलन में बदल गई। अखिल असम विद्यार्थी संघ AASU ने इस आंदोलन का नेतृत्व किया। विदेशी लोगों को बाहर निकालने की मांग के साथ हड़तालें, धरने, प्रदर्शन तथा बंद आयोजित हुए। असम आंदोलन की मुख्य मांगें यह थी कि विदेशी लोगों को असम से बाहर निकाला जाए, स्थानीय लोगों को रोज़गार प्रदान करने में प्राथमिकता दी जाए, असम के संसाधनों का उपयोग असम के लोगों के लिए किया जाए। एक प्रमुख मांग थी बांग्लादेश से आए लोगों की नागरिकता समाप्त करना और उन्हें राज्य से बाहर करना। इन मांगों ने लोगों को सांप्रदायिक आधार पर भी बांट दिया, क्योंकि अधिकतर बांग्लादेशी मुस्लिम थे। हिंसा तथा विघटन के बहुत बढ़ने से केंद्र सरकार को मामले में हस्तक्षेप करना पड़ा। आंदोलनकारी छात्रों तथा केंद्र सरकार के बीच तीन साल की बातचीत के बाद समझौता हुआ, जिसके तहत यह तय हुआ कि 1961 के पहले आकर बसे लोगों को नागरिकता दी जाएगी। 1961 और बांग्लादेश युद्ध से पहले आए लोगों को असम में रहने का अधिकार होगा, मगर मताधिकार नहीं, और 1971 मार्च के बाद आए लोगों को वापस बांग्लादेश भेजा जाएगा। समझौते के बाद हुए चुनाव में असम गण परिषद, जो आसू AASU से ही निकला हुआ था, ने भारी विजय प्राप्त की। इसी प्रकार आगे कई नए राज्य बनाने और अन्य क्षेत्रीय आकांक्षाओं को लेकर आंदोलन हुए। मिजोरम, उत्तराखंड, तेलंगाना, झारखंड और छत्तीसगढ़ जैसे राज्य इसी तरह की मांगों के नतीजे हैं।
14.4.3 पंचायती राज और सत्ता का विकेंद्रीकरण। राजीव गांधी का मत था कि सरकारी योजनाओं का फ़ायदा गरीब लोगों तक नहीं पहुँच पाता है। उनका कहना था कि गरीबों के लिए आवंटित रुपए में से पंद्रह पैसे से भी कम उन तक पहुँच पाता है। इस समस्या का एक हल यह निकाला गया कि सत्ता का और विकेंद्रीकरण हो, ताकि आम लोग जिनके लिए विकास कार्यक्रम बनाए जाते हैं, वे इसमें सहभागी बने और उसका लाभ उठा पाएँ। इसके लिए 1986 में संविधान में एक संशोधन लाया गया, जिससे पंचायती राज व्यवस्था को सभी राज्यों में अनिवार्य बनाया गया और उन्हें संवैधानिक मान्यता दी गई। इससे अपेक्षा थी कि सत्ता का विकेंद्रीकरण होगा और गरीब और विशेषकर महिलाएँ स्थानीय लोकतांत्रिक राजनीति में सक्रिय हो पाएँगी। 14.5 राजनीति में क्षेत्रीयता, जातीयता और धर्म तथा गठबंधन सरकारें। पिछले अंश में हमने देखा कि किस तरह राज्यों के स्तर पर लोगों की आकांक्षाएँ बढ़ रही थी और क्षेत्रीय पार्टियों का विकास होने लगा। इस समय देश भर में कई राजनीतिक पार्टियाँ बनी, जिनका मकसद था उन जातियों के लिए राजनीति में जगह बनाना जो अभी तक उसमें सम्मिलित नहीं थे। मध्यम कृषक जातियाँ जैसे जाट और दलित जातियों में से नई पार्टियों का गठन होने लगा। इनमें से कई ऐसी जातियाँ भी थी जो आर्थिक रूप से अपनी स्थिति सुधार पाए थे, मगर शिक्षा और राजनीति में पिछड़े हुए थे। वे आरक्षण मांगने लगे। उन्नीस में विश्वनाथ प्रताप सिंह के नेतृत्व वाली गठबंधन सरकार ने निर्णय लिया कि अन्य जातियों को शैक्षणिक संस्थानों और सरकारी नौकरियों में 27 प्रतिशत आरक्षण मिलेगा। उच्च जातियों के युवाओं के कड़े विरोध के बावजूद यह कानून बना और इससे इन जातियों के राजनैतिक उभार में मदद मिली। जातीय व क्षेत्रीय पहचानों के साथ साथ राजनीति में लोगों की धार्मिक पहचान भी महत्वपूर्ण बनने लगी। इस प्रकार हम देख सकते हैं कि भारतीय राजनीति एक नए चरण में प्रवेश कर रही है, जहाँ शुरुआती चार दशकों तक भारत की केंद्रीय राजनीति लगभग एक दल के इर्द गिर्द घूम रही थी। 1990 के बाद से इसने बहुदलीय व्यवस्था की तरफ़ वास्तविक रूप से कदम बढ़ाए हैं। बहुदलीय व्यवस्था के प्रारंभिक दौर में हमने बहुत सी अस्थायी गठबंधन सरकारें देखी। पिछले पंद्रह सालों में स्थिर गठबंधन सरकारों ने कार्य किया है। इस प्रकार गठबंधन की सरकारों के कारण विभिन्न क्षेत्रीय और छोटे दलों ने समाज के विभिन्न मतों में प्रतिनिधित्व किया।
गठबंधनों ने न्यूनतम साझा कार्यक्रमों और समन्वय के विभिन्न तरीकों द्वारा विचारों का समावेश करके बहुमत का प्रतिनिधित्व करने के साथ सरकारों की अस्थिरता की समस्या का भी समाधान किया है।